साइंस चाहे जितनी भी तरक्की कर ले, लेकिन आज भी कई ऐसे लोग हैं जिनको मिर्गी जैसी बीमारियों के बारे में कोई जानकारी नहीं है। कई बार लोग ऐसी बीमारियों को ठीक करने के लिए तरह तरह के अजीबोगरीब तरीके इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इसमें फ़ायदा होने की जगह अक्सर लोगों को इससे भारी नुकसान हो जाते हैं। एक ऐसा ही मामला सामने आया यूपी के इटावा से, जहां पत्नी की मिर्गी का दौरा ठीक करने के लिए पति ने उसको डंडे से पीट दिया, जिससे उसकी मौत हो गई। डॉट कुछ ही दिनों पहले सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुआ था, जिसमें एक युवक पत्नी को डंडे से पीट रहा है और पत्नी जमीन पर लेटी है। इस वीडियो की सच्चाई पर अब पुलिस ने खुलासा कर दिया है। पुलिस के मुताबिक पत्नी को मिर्गी के दौरे पड़ते थे। इसको दूर करने के लिए पति को किसी ने बताया कि जब इस तरह से दौरे पड़े तो डंडे से पीटना चाहिए। डॉट पति ने भी यही बात मानकर पत्नी को पीटना शुरू कर दिया। उसने पत्नी को इतना पीटा कि उसकी मौत हो गई। पुलिस ने आरोपी पति को गिरफ्तार कर लिया है।
देखिए, जो चौबिया थाना जनपद इटावा में एक मामला आया था, जिसमें एक वीडियो आप लोगों ने आप लोगों के माध्यम से मेरे संज्ञान में आया था। एक डंडे से जो है अपनी पत्नी को वो एक व्यक्ति मार रहा है, जिसके आधार पर संज्ञान लेकर के जब इसकी जांच कराई गई तो पत्नी जिसका नाम रेनू बताया जाता है, उसकी मृत्यु हो चुकी है और उसका पोस्टमार्टम होने के बाद एंटीमार्टम इंजरी उसके हेड पे आने की बात संज्ञान में आई है। जिसके आधार पर सारी तफ्तीश की गई, तब पूछताछ की गई तो जानकारी मिली कि औरत को फिट्स आते थे और फिट्स के आधार पर उसका इलाज भी चल रहा था और महीने में दो बार फिट्स आते थे। जब उसको आते थे तो पति जो है उसको डंडे से मारता था, किसी ने उसको बता दिया था कि डंडे से मारने से फिर वो ठीक हो जाएगी और चूँकि कपड़े वगैरह थोड़ा अस्त व्यस्त हो जाते थे तो उसके लिए भी वो इस तरह के रूटीन में काम करता था। ये काम जो है करते करते वो ऐसे उसको नॉर्मल लाने का प्रयास करता था। तो किसी ने इसको बता दिया, से समझा दिया था, जिसकी वजह से इस तरह से वो करता था, जिसके कारण से उसके सर पे काफ़ी चोट आ गई तथा कुछ चोट उसको जो है फिर जाने के बाद गिर भी गई थी वो, उससे भी आई थी तो हेड इंजरी उसको हो गई और इस दौरान उसकी मृत्यु हो गई। तदनुसार चूँकि घर वालों ने आठ साल पहले उसका विवाह हुआ था और लड़की के पिता द्वारा एफआईआर दर्ज कराई गई, जिसमें तीन सौ चार और चार सौ अट्ठानवे आईपीसी के तहत दर्ज किया गया है तथा विधिक कार्रवाई करते हुए व्यक्ति।